हेलो एवरीवन, आज हम लोग कॉमर्स 11th क्लास का क्लास नंबर 4 करेंगे। इससे पहले 3 लेक्चर अपलोड हो चुका है, उसको आप लोग जाके वीडियो देख सकते हैं। तो हम लोग एनसीईआरटी का बुक से पढ़ रहे हैं और आज हम लोग को चैप्टर नंबर 2 का स्टडी करना है, जिसका नाम है थ्योरी बेस ऑफ अकाउंटिंग। इससे पहले basic terms in accounting, accounting का डेफिनेशन, ये सब ऑलरेडी हो चुका है, उसको आप लोग जा कर के प्लेलिस्ट में चेकआउट कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो ये फ्रेश आज हम लोग चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, चैप्टर नंबर 2। इस चैप्टर का नाम क्या है? थ्योरी बेस ऑफ अकाउंटिंग, यानी कुछ अकाउंटिंग का basic principles, generally accepted accounting policy, fundamental accounting assumptions, ये सब के बारे में आज हम लोग को स्टडी करना है। तो सबसे पहला स्टडी क्या है? GAAP, generally accepted accounting principles. ये होता क्या है, देखिए ध्यान से समझिए। अकाउंटिंग के लिए कोई स्पेसिफिक एक्ट नहीं बना हुआ है, कोई लॉ नहीं बना हुआ है। जैसे अलग होता है ना बिजनेस के लिए कॉरपोरेट लॉ, या फिर कोई सोसाइटी में समाज में क्राइम करता है उसके लिए आईपीसी की धारा इतने के तहत सज़ा दिया जाता है ना, तो वो क्या है, उसके लिए एक्ट है, धारा बना हुआ है। लेकिन अकाउंटिंग के लिए कोई एक्ट नहीं बना हुआ है। तो जब एक्ट नहीं बना हुआ तो कैसे सब लोग एक जैसा ही अकाउंटिंग करेंगे? पूरी दुनिया में एक जैसा ही अकाउंटिंग टेक्निक अप्लाई किया जाएगा, कैसे पॉसिबल है? तो उसके लिए एक अलग से जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स बनाया गया है। यानी अगर आपसे पूछा जाए कि अकाउंटिंग किसके ऊपर बेस है, तो हमेशा आपको जवाब देना होगा कुछ ना कुछ प्रिंसिपल्स के ऊपर बेस है, आपका कुछ स्टैंडर्ड्स के ऊपर बेस है, कुछ अकाउंटिंग एजम्पशंस के ऊपर बेस है। एजम्पशंस, प्रिंसिपल्स, स्टैंडर्ड्स, ये सब मेंटेन किया जाता है अकाउंटिंग में। तो नाम ही है, नाम क्या है? जनरली। जनरली मतलब मैक्सिमम लोग पूरे वर्ल्ड वाइड लेवल पे ग्लोबली मैक्सिमम लोग एक्सेप्ट किए हैं अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स को। उसी प्रिंसिपल को हम लोग सीखना है कि होता क्या, ताकि हम लोग उसमें शामिल हो जाएं, जो सब लोग एक जैसा एक्सेप्ट किए हुए हैं, एक जैसा फॉलो करते हैं, वैसे ही हम लोग भी फॉलो कर सकें और एक जैसा यूनिफॉर्मिटी हो सके, अनेकता में एकता का भाव हो, है ना। हाँ, देखे हैं ना हम लोग कि आ, सब लोग जैसा कर रहे हैं ट्रेडिशनल अप्रोच, वैसा ही हम लोग भी उसको फॉलो करें। तो वही चीज़ होता है जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल, कि अकाउंटिंग कुछ ना कुछ प्रिंसिपल के बेस पर काम करती है, उसी प्रिंसिपल को सीखने जा रहे हैं ताकि हम लोग भी उस प्रिंसिपल को फॉलो करें, ताकि किसी भी कंपनी में, किसी भी बिजनेस में अगर अकाउंटिंग करना हो तो हम भी उसी के जैसा अकाउंटिंग मेंटेन करें जैसा पूरी दुनिया में लोग मेंटेन कर पाते हैं।
अब इसमें क्या हम लोग को सीखना है, तो इसमें बेसिक अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट क्या है, इसमें है बेसिक अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट्स में है बिजनेस एंटिटी, मनी मेजरमेंट, तो एक एक को करके हम लोग को देखना है। तो पहला इसमें क्या है, बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट। एंटिटी जैसा कि मैंने पिछले लेक्चर में भी बता चुका हूँ कि एंटिटी उसको बोलते हैं जो भी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन होती है, जो भी संस्था होती है, ऑर्गेनाइजेशन होती है, उसको क्या बोलते हैं, एंटिटी बोलते हैं। तो ये बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट क्या होता है, इसमें ये माना जाता है कि जो बिजनेसमैन है, बिजनेस का मालिक है, वो अलग व्यक्ति है और बिजनेस बिल्कुल अलग व्यक्ति है, यानी दोनों को सेपरेट एंटिटी माना जाता है। ध्यान दीजिएगा, लीगल एंटिटी नहीं बोल रहे हैं, एंटिटी बोल रहे हैं। यानी बिजनेस अलग नाम से जानी जाएगी और बिजनेस का मालिक अलग नाम से जाना जाएगा। हम लोग किसका अकाउंटिंग करते हैं, बिजनेस का करते हैं, ना कि बिजनेसमैन का करते हैं। समझ आया? कोई भी डाउट होगा तो प्लीज़ आप लोग पूछिएगा कमेंट करके। दूसरा है मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट, यानी जो भी ट्रांजैक्शंस होगा, हम लोग सीखे थे ना लेक्चर वन टू में कि अकाउंटिंग क्या होता है, रिकॉर्डिंग करने का काम करते हैं सिस्टमेटिक वे में। तो कोई भी बिजनेस का ट्रांजैक्शंस होगा उसको पहले हम लोग मनी में मेजर करते हैं। जब तक कोई भी ट्रांजैक्शंस को मनी में मेजर नहीं कर पाएंगे तब तक उसका रिकॉर्ड नहीं होगा, यानी पैसे रुपए में ही ऑलवेज रिकॉर्ड किया जाएगा और वो भी एकदम एग्जैक्ट मनी में होना चाहिए। अगर आपके पास कोई भी चीज़, अनमोल चीज़ है जिसका वैल्यू पता ही नहीं चल पा रहा कि कितना है, अनलिमिटेड उसका वैल्यू है, उसको अकाउंटिंग में कोई मतलब नहीं है, कोई रिकॉर्डिंग नहीं होगा जब तक उसका वैल्यू आप नहीं पता कर लीजिएगा कि एक्चुअल वो है कितने का या कितने में सेल हो सकता है, तब तक वो रिकॉर्डिंग नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट है गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट। ध्यान दीजिएगा, गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट क्या बताता है। ये गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट ये कॉन्सेप्ट होता है जो कि बिजनेस किया जाता है तो ये सोच करके, ये थॉट प्रोसेस के साथ किया जाता है कि बिजनेस लंबे समय तक चलता हुआ रहेगा। कंसर्न का मतलब भी इंटिटी होता है, बिजनेस होता है। एक एक वर्ड को अगर देखें तो क्या हुआ, गोइंग का मतलब चलते जाना, चलते जाना, कंसर्न का मतलब क्या, बिजनेस या एंटिटी। तो एंटिटी को हम लोग क्रिएट करते हैं, बनाते हैं, बिजनेस स्टार्ट करते हैं, तो ये सोच के नहीं करते हैं कि अगले दो साल में क्लोज कर देना है। वो तो कोई इमरजेंसी आ गया, अचानक केस वैसा हो गया, तब शायद क्लोज हो जाएगा। लेकिन मन में सोच क्या रहता है, थॉट प्रोसेस क्या रहता है कि लंबे समय तक बिजनेस को रन करना है, उसी को बोलते हैं गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट।
फिर है यहाँ पर accounting period concept. Accounting period concept का मतलब क्या होता है कि जो हम लोग बुक्स ऑफ अकाउंट बनाएंगे ना, तो हर एक ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड तो करते ही हैं, और एंड ऑफ द ईयर हम लोग ये भी जानना चाहते हैं कि बिजनेस का एक्चुअल प्रॉफिट या एक्चुअल लॉस क्या हुआ, यानी एक्चुअल परफॉर्मेंस क्या हुआ, एक्चुअल पोजीशन क्या है, एसेट और लायबिलिटीज़ क्या है किसी भी बिजनेस का। तो ये जानना चाहेंगे हम लोग। तो ये हर दिन नहीं जानना चाहेंगे, हर दिन कितना प्रॉफिट हुआ ऐसा जानने की कोई ज़रूरत नहीं है। पूरे एक साल में अकाउंटिंग पीरियड में कितना प्रॉफिट या लॉस हुआ वो जानने की कोशिश करते हैं। तो अकाउंटिंग पीरियड ये जनरली ट्वेल्व मंथ का होता है, बारह महीने का, और ये दो टाइप का होता है जी। एक होता है कैलेंडर ईयर और एक होता है फिनेंशियल ईयर। कैलेंडर ईयर किसको बोलते हैं? जो एक जनवरी को स्टार्ट होगा, थर्टी फर्स्ट दिसंबर को ख़त्म होगा, एंडिंग होगा। फिनेंशियल ईयर किसको बोलते हैं? फर्स्ट अप्रैल को स्टार्ट होगा एवरी ईयर और thirty first March next year में क्लोज हो जाएगा, उसको बोलते हैं फिनेंशियल ईयर। तो याद रखेंगे ना, accounting period concept generally twelve month का होता है, दो टाइप का होता है, calendar year and financial year. फिर है आपका कॉस्ट कॉन्सेप्ट। कॉस्ट कॉन्सेप्ट क्या बोलता है? कॉस्ट कॉन्सेप्ट में हम लोग देखते हैं कि कोई भी प्रोडक्ट का कितना कॉस्ट लगा उसको मैन्युफैक्चरिंग करने में। आपके पास कोई भी सामान आपके पास है तो कहाँ से आएगा? या तो आप परचेज करेंगे या तो उसको आप खुद से बनाएंगे, दो ही तरीके से आ सकता है। तो परचेज करने में जो अमाउंट पे किए वही कॉस्ट होगा, वह उसी को आप बुक्स ऑफ अकाउंट में रिकॉर्ड कीजिएगा। या फिर अगर खुद सामान को प्रोड्यूस किए हैं फैक्ट्री में, प्रोडक्शन किए हैं, तो जो भी प्रोडक्शन का कॉस्ट हुआ सबको ऐड करके और उसको निकाल लेते हैं, वही कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन हो जाता है, वही कहलाता है कॉस्ट कॉन्सेप्ट। नेक्स्ट है dual aspect concept. Dual aspect concept क्या होता है कि हम लोग हर एक ट्रांजैक्शंस का डबल एस्पेक्ट एंट्री करते हैं, यानी एक अगर डेबिट होगा तो दूसरा क्या होगा, सेम अमाउंट से क्रेडिट होगा, उसी को बोलते हैं डुअल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट। यानी एक डेबिट तो दूसरा क्रेडिट, या पहला क्रेडिट तो दूसरा जरूर डेबिट होगा, must be debited with the same value same amount, बिल्कुल। तो उसी को बोलते हैं डुअल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट। समझ में आया?
डुअल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट में ही है क्या चीज़, asset equal to liabilities plus capital हो जाता है। ये इक्वेशन याद रखिएगा, इसको नेक्स्ट चैप्टर में जब हम लोग पढ़ेंगे अकाउंटिंग इक्वेशन वहाँ पर ये काम आएगा और डिटेल में सीखेंगे इसको। और वैसे एसेट होता क्या है बता चुके हैं, लाइबिलिटीज़ क्या होता है भी बता रखे हैं, कैपिटल भी बता रखे हैं, पिछले वीडियो में जा कर के आप लोग चेकआउट कर सकते हैं, देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं रेवेन्यू रिकॉग्निशन या रियलाइजेशन कॉन्सेप्ट। ये कॉन्सेप्ट क्या बोलता है? ये कॉन्सेप्ट बताता है हम लोगों को अकाउंटिंग में कि कोई भी रेवेन्यू होता है, रेवेन्यू मतलब सिंपल क्या होता है, सेल्स। तो जो भी सेल्स होता है उसको कब हम लोग बुक्स ऑफ अकाउंट में रिकॉर्ड करें और कितने वैल्यू से करें। जैसे आप कोई सामान बेचते हैं तो बेचते हैं तो मान लीजिए उसका टर्म्स एंड कंडीशन है कि एक सप्ताह के बाद कोई भी, एक सप्ताह तक पॉलिसी है कि एक सप्ताह में कोई भी रिटर्न कर सकता है अगर पसंद नहीं आया तो, एक सप्ताह के बाद रिटर्न नहीं होगा। हाँ, तो रेवेन्यू रिकॉग्निशन क्या होता है कि जब भी हम लोग सेल करते हैं, term and condition for example क्या है, विद इन अ वीक कोई भी आप कंडीशन रखे हैं कि जिसको सामान पसंद नहीं आया वो वापस कर सकता है, तो जब तक वो टर्म्स एंड कंडीशन फुलफिल नहीं होगा आप उसको रिकॉर्ड नहीं कीजिएगा कि सेल हो गया, क्योंकि क्या पता आप सेल रिकॉर्ड किए और मटेरियल वापस हो गया, सामान वापस हो गया। तो कब रिवेन्यू को रिकॉग्निशन करें, रियलाइजेशन करें, कब मान ले सेल्स, कब प्रॉफिट माने, ये सब कॉन्सेप्ट सिखाता है रेवेन्यू रिकॉग्निशन कॉन्सेप्ट। फिर नेक्स्ट है मैचिंग कॉन्सेप्ट। क्या है? मैचिंग कॉन्सेप्ट है। तो मैचिंग कॉन्सेप्ट क्या बताता है कि जैसे एक साल हम लोग बिजनेस करते हैं, एक साल के बाद जानना चाहते हैं ना बिजनेस का कितना प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ, तो सारे एक्सपेंसेज को एक जगह इकट्ठा करते हैं और इनकम को एक जगह इकट्ठा करते हैं और दोनों में कंपेयर करते हैं। अगर इनकम ज़्यादा हुआ तो प्रॉफिट, इनकम कम हुआ, खर्चा ज़्यादा हुआ तो लॉस। तो इसी को बोलते हैं मैचिंग कॉन्सेप्ट, जो कि हम लोग बनाते हैं trading and profit and loss account end of the year, साल के अंत में। वो क्या है? मैचिंग कॉन्सेप्ट है, यानी प्रॉफिट और लॉस को कैलकुलेट करना एक साल बीत जाने के बाद, उसी को बोलते हैं matching concept. Full disclosure concept क्या होता है कि आपको बिजनेस में कुछ भी हो रहा कैलकुलेशन या इम्पोर्टेंट डिसीजन, वो सबको भी आपको फुल डिस्क्लोज करना है जो भी आप फिनेंशियल स्टेटमेंट या बुक्स ऑफ अकाउंट बनाएंगे उसमें, ताकि जो भी यूजर उस इंफॉर्मेशन को पढ़ेगा, रीड करेगा तो उसको समझ में आएगा और उसके बेसिस पर वो डिसीजन मेकिंग अपना ओपिनियन फॉर्म कर पाएगा।
तो जो भी चीज़ है कैलकुलेशन, जैसे हम लोग बनाते हैं ना कोई भी सवाल, तो वर्किंग नोट करते हैं, कैलकुलेशंस करते हैं कि अमाउंट कहाँ से आया, फिगर कहाँ से कैलकुलेट हुआ, तो सब कुछ आपको डिस्क्लोज करना है। भले आप रफ में कर लेते हैं, रफ में नहीं करना, वो आंसर का पार्ट होना चाहिए, फुल डिस्क्लोजर होना चाहिए। कोई भी इम्पोर्टेंट मटेरियल डिसीजन है उसको भी आपको डिस्क्लोज करना होता है, वही होता है फुल डिस्क्लोजर कॉन्सेप्ट्स। नेक्स्ट है कंसिस्टेंसी कॉन्सेप्ट। अब हम लोग जो भी देख रहे हैं प्रिंसिपल्स देख रहे हैं, इस प्रिंसिपल्स में से जो भी प्रिंसिपल हम लोग एक बार एडॉप्ट कर लेते हैं, जैसे अकाउंटिंग ईयर बताया ना कि दो होता है, एक होता है फिनेंशियल ईयर, एक होता है कैलेंडर ईयर। तो जो भी अगर पॉलिसी को या कॉन्सेप्ट को एक बार एडॉप्ट कर लेते हैं, लागू कर देते हैं अपने बिजनेस में, उसी को लगातार year on year, year on year हर साल उसी को फॉलो करते रहना है, बार बार चेंज नहीं करना। ऐसा नहीं कि किसी साल मन कर रहा तो फिनेंशियल कर लिए, किसी साल मन कर रहा तो कैलेंडर ईयर को फॉलो कर लिए, जब मन किया तब कर लिए, ऐसा नहीं। एक ही रूल को लगातार ईयर ऑन ईयर फॉलो करते रहना है, जब तक कि ज़रूरत चेंज ना, चेंज करने की ज़रूरत महसूस ना हो तब तक चेंज नहीं करना चाहिए, और बार बार चेंज तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए। यही कहलाता है कंसिस्टेंसी कॉन्सेप्ट। ये 11th क्लास का जो, अ, एन सी ई आर टी का बुक है उसी बुक से पढ़ा रहे हैं, आपको सारे चीज़ मिल जाएगा। थ्योरी को डिटेल में आप घर से ज़रूर पढ़िएगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है आपका कंजर्वेटिज्म कॉन्सेप्ट और मटेरियलिटी कॉन्सेप्ट। कंजर्वेटिज्म कॉन्सेप्ट क्या बोलता है, इसको प्रूडेंस बेसिस भी कॉल किया, इसको प्रूडेंस भी बोलते हैं, कंजर्वेटिज्म कॉन्सेप्ट या प्रूडेंस कॉन्सेप्ट भी बोलते हैं। ये प्रोवाइड करता guideline for recording transaction in the books of account and is based on the policy playing safe, यानी सेफली प्ले करने सिखाता है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपको प्रॉफिट होने की प्रोबेबिलिटी है, संभावना है, तो उसको बुक्स ऑफ अकाउंट में रिकॉर्ड मत कीजिए, लेकिन अगर लॉस होने की संभावना है थोड़ा सा भी तो उसको लॉस को रिकॉर्ड कर लीजिए, यानी लॉस को जल्दी बुक कीजिए, प्रॉफिट को जल्दी बुक नहीं करना है। इसको बोलते हैं कंजर्वेटिज्म अप्रोच या कॉन्सेप्ट। मटेरियलिटी कॉन्सेप्ट क्या होता है कि आपको बिजनेस में जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ें होता है ना, उसी पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। जो इम्पोर्टेंट, मटेरियलिटी का मतलब होता है इम्पोर्टेंट, तो जो भी इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं उस पर ज़्यादा फुल्ली फोकस्ड होना चाहिए, उस पर ज़्यादा एफर्ट्स लगाना चाहिए, टाइम डिवोट करना चाहिए, ना कि छोटा-छोटा या माइन्यूट एक्सपेंसेस या माइन्यूट लॉसेज पर ध्यान देना चाहिए। जो इम्पोर्टेंट है उस पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए।
नेक्स्ट है ऑब्जेक्टिविटी कॉन्सेप्ट। ये ऑब्जेक्टिविटी क्या होता है? ऑब्जेक्टिविटी का मतलब ये होता है ना कि जो अकाउंटिंग का रूल फॉलो किया जाता है, रूल को फॉलो करके, कॉन्सेप्ट को फॉलो करके जो भी रिजल्ट आउटपुट, आउटपुट हो रहा है उसी रिजल्ट को शो ऑफ करना, उसी को दिखाना, अपना पर्सनल सब्जेक्टिविटी नहीं लाना, उसमें अपना जजमेंट नहीं देना, जो एक्चुअल फैक्ट और फिगर फाइंडिंग हो रहा है उसी को डिस्क्लोज करना, उसी को बताना, अकाउंटिंग में यही काम किया जाता है, है ना। अपना कुछ नहीं डालना, बायसनेस क्रिएट नहीं करना। ऐसा नहीं कि जो चीज़ गलत है उसको हम सही बता रहे हैं, होता है ना कोई ज़बरदस्ती ऐसा करता है, तो अपना पर्सनल ऑब्जेक्टिविटी नहीं डालना है, आपका ऑब्जेक्टिविटी कॉन्सेप्ट वही होता है। तो ये था आपका बेसिक कॉन्सेप्ट इन अकाउंटिंग। अब अगले क्लास से हम लोग पढ़ेंगे सिस्टम ऑफ अकाउंटिंग। तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। Thank you so much to all of you for joining us. कोई भी डाउट होगा प्लीज़ कमेंट करके पूछिएगा।